सब्सक्राइब कीजिए मिस्टर टेक्निकल चैनल को और बेल गंटी को दबाईए मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और यह बिल्कुल फ्री है हाई फ्रेंड्स मिस्टर टेक्निकल चैनल में आप सब लोग को फिर से स्वागा थे तो रोबोट खाना बनाएगा यह शायद आप लोगने सुना है सुना होगा तो कैसे और यह स्टार्ट हुआ के नहीं तो यह जानने के लिए देखते रहे मेरी वीडियो आखरी तर नमस्कार मेरा नाम है रंजीत और आप देख रहे हैं मिस्टर टेक्निकल कैलिफोर्निया का इनो दा सन फ्रांसिसको बे एरिया जो अमेरिका का सबसे कॉस्टेस्ट सिटी माना जाता है जिदर एक घंटे के लिए आप लोग को 15 डॉलर एक्सपेंड करना पड़ेगा तो यह एरिया में एक रेस्टूरेंट खुला है आप जब रेस्टूरेंट से अंदर जाएंगे सब देखेंगी एक साइड में टेविल है इनको नॉर्मल लाइट से सब कुछ है और वाल में डेकोरेशन है लेकिन ऑपोजिट साल में कंटर का मेडिल में दो बड़ा-बड़ा 14 फि है है आम लोग घर ने भीicamente당 में लोग भी मामी खना पकाता आए- और बहर में जाएंगे में तो लिकिन इंट मतना है लोग भी मग गाता है लिकिन थाथ फो रहूर है चैसे लिकिन इस में पोजिटीव पॉंट से तो जारन है तो यह में टूटली हईजिन अफिके में टूल इसमें तो हाइजीन तो हो गई और मेशीन में 350 सेंसर और 20-20 माइक्रो कम्प्यूटर है जिसमें कम्प्यूटर में आप जो इन्फरमेशन डालेंगे वह बीना गल्ती के वियाओ वह एकदम सीधा उसका काम 100% सही तरीका से करेगा उसमें कोई कम्प्लेन नहीं आएगा अभी तो इसमें देखिए लेवर नॉर्मली दा सन फ्रांसिस्कों में उन लोगों ने क्यों खुला ये रेस्टुरेंट क्योंकि उदर स्टेंडर अप लिविंग इस सो हाई और एक प्रोफेशनल स्किल्ड वरकर हायर करने के लिए कम्पनी को बहुत पैसा देना पड़ता है और जुक्स और सेमी स्किल्ड लेवर हायर करने जाएंगे तो लेवर उन लोगों मिलेगा नहीं क्योंकि उदर नहीं रधोंकि दर का रोम रेंटतर से लेकि सब को लेकिन यह automated machine में जो बारकर निकलेगा, cheeseburger, and that's really fresh, आप लोग को 6 dollar में मिलेगा, तो यह तो अभी US में use हो रहा है, this can be spread out all over the world, 2-3 साल वेट कीजिए, रोबोट्स इतना बड़ा तारीक ऐसे हम लोग को सब जगा में इंडस्ट्री से लेके, you know the electronics car making से लेके, अभी food business में, I know the robot आ गया, उसमें AI features से लेके, सब कुछ है, तो यह इसमें क्या होता है, तो एक गलत सोच आप लोग मत रखिए, यह robot पूरा खाना नहीं बनाएगा, robot आधा बनाएगा, humans can other बनाएगा, तो यह machine में क्या होता है, आप picture में शाइद देखा है और आगे भी देखेंगे, उसमें cylindrical लंबा लंबा ट्यूब होता है, जो बर्गार जिदर बनता है, वो cylindrical ट्यूब के अंदर में खाना humans, I mean आदमी लोगी रखेगा, क्योंकि यह खाना आधा पकाएगा आदमी लोग kitchen में, और वो cylindrical ट्यूब में भर के देगा, और machine जब order आएगा, तो machine ओ order का हिसाब से step by step खाना लएगा, जैसे बन होगा, बन अगर साइट से नहीं रखेंगे, तो बन उल्टा साइड में रखेंगे, तो उल्टा साइड मे machine लगा के देगा, कि machine में आप लोग जैसा fit करेंगे, जैसे information देंगे, machine आपको ऐसा ही result देगा, तो human को भी थोड़ा knowledge की जुरूरत है, उन लोग को भी सीखना पड़ेगा, कैसे machine अपरेट करना है, तो यह cylindrical tube हमेशा खाना पूरा है, तो फूल रखना पड़ता है, जैसे burger अगर का जो buns का जो cylindrical tube उसमें bun रखना पड़ेगा, lettuce में lettuce, cheese में cheese यह रखना पड़ेगा, तो यह सब रखके cylindrical tube लाएगा, जो machine on होगा, तो step by step जैसे bun आएगा, उसके बाद mustard लगेगा, उसके बाद chicken का वेस्ट आएगा, तो cheese जालेगा, सब कुछ करके, एक दम में सर्फ करेगा, that's very hygienic, and you know the time भी बहुत सब होगा, क्योंकि cashier के समने उतना जंजाट, you know, यह दीजिए, ओ दीजिए, तो they can use their phone, even their iPad, हर टेबल में iPad होगा, so all iPad से order करेगा, और machine में जब आएगा, computer में तो उधर से machine से automatically खाना निकल के आएगा, इस से, you know, the labor, lot of, you know, the labor cost, they can save, and they can save at least 40% time saving, बहुत जल्दी भी खाना आएगा, तो ऐसा, तो एक Miso Robots, तो आभी वो रेस्टोरेंट में काम कर रहा है, लेकिन यह स्रिक news में एक ही हुआ है, यह news मैं आप लोगे साथ इसलिए शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि यह McDonald's में इसके लिए थोरा इंटरेस दि खाया, तो McDonald's का जितना रेस्टोरेंट, देखे, हम लोगे को मालूम होगा, हमारा All Over The World एंडिया में McDonald's का बहुत सरा रेस्टोरेंट है, Burger King से, इनो दा पीजा का सेक्षन तो है, तो ऐसा रोबोट अगार यह सक्सेस्पूल होगा, तो ऐसा बाला मेशीन, हर बड़ा बड़ा रेस्टोरेंट जो फास्ट पूड चेन है, जैसे McDonald's से, इनो दा बर्गर कीं है, साबवे है, टाको वेल है, पीजा सेक्षन में देखिए, डॉमिनूस पीजा है, पीजा हाट में, सब में आएगा, सब में आएगा, और सब लोग बोला, यह मेशीन हाईगा, तो हमारा हम लो अदमी लोग बनाएगा, और मेशीन में फीट होगा, तब मेशीन से final preparation होके आएगा, तब सर्वार जाके ओं लोग सर्फ करेगा, तो यह तो देखिए, मेशीन तो अल्रेडी रोबोटीक्स और बड़ा बड़ा मेशीन तो अल्रेडी, इनो फूट प्रोड़क्शन, जो मेक्सिमम जपान ने बनाया है तो और भी शायद इन फूचर में आएगा एंड इस रियली ओ सन फ्रांसिस्को बेरिया में ओ रेस्टूर में जाएंगो यह एक्सेप्शनल अच्छे डालर में एक बर्गर और विदिन 10 मिनिट्स यू कन गेट इत विद एवरीटिंग नाइस सब्सक्राइब है तो इसलिए मैं सोच आप लोगों के शाबी मैं शेयर करूं कि मैं भी एक होटल इंडस्टी में बहुत साल काम किया मेरे को मालूम है मैं अपर इसलिः डनींग सब्सकριाते हैं मी जूसर में जाबवोरोट इसमेशन आइगा तो छूब सुद्रा रहेगा क्योंकि सर्वीष हा और हो फूड एटर से सग्सिप्राइद निवाट निच्वाम भूत खृत कीजि़ुट होता है किभाई घौन घिर भी जाता है और, you know, the harmful disease होने का भी कोई chances नहीं है, ये तो ओर रेस्टोंट आभी San Francisco में बहुती बहुती पॉपुलार है, तो आप internet में search करेंगे, तो आप लोग को मिल जाएगा, तो it's really really interesting, so robot can make food, this is the headline and I like that, so ये video आपने थोड़ा एक जलक भी देखा, that's really interesting and देखते इन future में, शायद हमारा इंडिया में जितना Burger King और McDonald's restaurant है, first food chain, शायद उदर भी ये सब मेशिन आएगा, तो सब अम लोग, सब लोग और भी जानेगे, तो आभी तक तो किसी को मालूम नहीं है, आप थोड़ा देखेंगा, बहुत कम लोग को मालूम है, जे robot can make the food, so anyway, this is a good news, if you like that, this news, please share your friends and relatives, and if you like my video, so like कीजिये, अच्छा लागे तो, नही लागे तो, इसलागे तो, इसलागे कीजिये, no problem, so thanks for watching my video, मिलते है आगा वीडियो में चलिये, thank you so much. का वीडियो में चलिये, कर दो